जय श्री राम। स्टार्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लद्दाख में दिए अपने भाषण में चीन को विस्तारवादी बताया है। इसके पहले उन्होंने सर्वदलीय बैठक में इस तथ्य से इनकार किया था कि पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए ने कभी हमारे क्षेत्र में प्रवेश किया था। हालाँकि बाद में उनके कार्यालय, विदेश मंत्रालय तथा उपग्रह से मिले चित्रों ने इसे खारिज किया था। उन्होंने अब लद्दाख की एक अग्रिम चौकी पर जाकर मोर्चे पर <clears throat> डटे सैनिकों में उत्साह भरने के साथ ही महत्वपूर्ण रूप से चीन को विस्तारवादी कहा। इस प्रकार उन्होंने अब तक चीन और भारत द्वारा निजी तौर पर बातचीत का राजनयिक स्पेस समाप्त कर खरी खरी बात कही है। यह देश में आलोचना का जवाब है। अनेक आलोचकों का कहना था कि क्या हमारा राष्ट्रवाद और सैन्यवाद केवल पाकिस्तान के मामले में मुखर होता है, जबकि वह चीन के मामले में खामोश हो जाता है। यह राहुल गांधी को खामोश करने के लिए था, जो अपने पितामह की हिंदी चीनी भाई भाई की गलती को अनदेखा कर मोदी पर आरोप लगा रहे थे कि उन्होंने अपना क्षेत्र खो दिया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मोदी ने संकेत दिया है कि वे चीन के खिलाफ दूसरे देशों के साथ एकजुट होने को तैयार हैं। प्रधानमंत्री के रूप में अपनी चीन यात्राओं व चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ शिखर बैठकों के बाद उन्होंने चीन को हमारे बाजारों तक ज़्यादा पहुँच देने तथा उसकी क्षेत्रीय महत्वाकांक्षाएँ बढ़ाने का काम किया था। मोदी निश्चित रूप से नहीं चाहेंगे कि उनका डोकलाम व लद्दाख में गतिरोध के लिए याद किया जाए। दोनों प्रकरणों से साफ है कि पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए तनाव घटाने के नाम पर कुछ कदम पीछे हटती है, पर वह वहाँ अपनी स्थिति मजबूत करती है। लद्दाख में मोदी ने अपने भाषण से स्पष्ट कर दिया है कि पीएलए द्वारा उकसाए जाने पर हमारे सैनिक पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने बड़ा संकेत दिया है कि टकराव बनाम लेन-देन का फॉर्मूला अब नहीं चलेगा और शांति के लिए कोई क्षेत्र नहीं खोया जाएगा। अक्साई चीन व पाक अधिकृत कश्मीर पर भारत का दावा वैध है तथा भारत सीमा पर ढांचागत संरचना मजबूत करने के दृष्टिकोण से पीछे नहीं हटेगा। स्थानीय सैनिक कमांडर जोर दे रहे थे और मोदी ने मान लिया है कि चीन के खिलाफ डटकर खड़े होने का समय आ गया है। चीन को शायद प्रधानमंत्री मोदी से इस आक्रामक व्यवहार की उम्मीद नहीं थी और उसने विस्तारवाद की टिप्पणी पर भारत को चेतावनी दी है। सरकार निश्चित रूप से चीनी वस्तुओं के बहिष्कार की दिशा में पूरी दृढ़ता से काम कर रही है। चीन को भारत की ढांचागत परियोजनाओं व उपभोक्ता बाजार में प्रवेश बंद होने से नुकसान होगा। सीमा पर मोदी के दृढ़ दृष्टिकोण से स्पष्ट है कि उनको अंतर्राष्ट्रीय समर्थन प्राप्त है और वे निश्चित रूप से पश्चिम की ओर झुक रहे हैं। वायरस का तगड़ा झटका झेल चुका अमेरिका चुनाव वर्ष में चीन को आसानी से नहीं छोड़ेगा और वह उसे नीचा दिखाने के लिए दक्षिण चीन सागर में अपनी शक्ति बढ़ा रहा है। आधिकारिक रूप से उसने कहा है कि इस निर्णय से एलएसी पर भारत-चीन तनाव प्रभावित होगा। चीन वर्तमान समय में दबाव में है। फ्रांस ने भारत की सहायता करने को कहा है। ब्रिटेन और अमेरिका हांगकांग के लोगों को नागरिकता का प्रस्ताव दे रहे हैं, जबकि चीनी कानून उनके अधिकार कुचल रहा है। म्यांमार ने भी अपने क्षेत्र में विद्रोहियों को बढ़ावा देने का आरोप चीन पर लगाया है और अंतर्राष्ट्रीय सहायता मांगी है। स्पष्ट रूप से चीन को घेरने के लिए एक प्रकार की सहमति बन रही है। संभवतः मोदी ने महामारी के बाद विभिन्न देशों में बन रही इस सहमति के आधार पर अपनी रणनीति बनाई है। लेकिन यह सवाल भी उठता है कि क्या वे और साहस दिखाते हुए तिब्बत और जिनजियांग के बारे में बात करेंगे। भारत इन मुद्दों पर प्रस्ताव पास कर एक शुरुआत कर सकता है। हमें अपने संकुचित दृष्टिकोण से बाहर निकलकर चीन के मर्म स्थलों पर प्रहार तेज करना होगा। स्टॉप। Dictation start. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लद्दाख में दिए अपने भाषण में चीन को विस्तारवादी बताया है। इसके पहले उन्होंने सर्वदलीय बैठक में इस तथ्य से इनकार किया था कि पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए ने कभी हमारे क्षेत्र में प्रवेश किया था। हालाँकि बाद में उनके कार्यालय, विदेश मंत्रालय तथा उपग्रह से मिले चित्रों ने इसे खारिज किया था। उन्होंने अब लद्दाख की एक अग्रिम चौकी पर जाकर मोर्चे पर डटे सैनिकों में उत्साह भरने के साथ ही महत्वपूर्ण रूप से चीन को विस्तारवादी कहा। इस प्रकार उन्होंने अब तक चीन और भारत द्वारा निजी तौर पर बातचीत का राजनयिक स्पेस समाप्त कर खरी-खरी बात कही है। यह देश में आलोचना का जवाब है। अनेक आलोचकों का कहना था कि क्या हमारा राष्ट्रवाद और सैन्यवाद केवल पाकिस्तान के मामले में मुखर होता है, जबकि वह चीन के मामले में खामोश हो जाता है। यह राहुल गांधी को खामोश करने के लिए था, जो अपने पितामह की हिंदी चीनी भाई भाई की गलती को अनदेखा कर मोदी पर आरोप लगा रहे थे कि उन्होंने अपना क्षेत्र खो दिया है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मोदी ने संकेत दिया है कि वे चीन के खिलाफ दूसरे देशों के साथ एकजुट होने को तैयार हैं। प्रधानमंत्री के रूप में अपनी चीन यात्राओं व चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के साथ शिखर बैठकों के बाद उन्होंने चीन को हमारे बाजारों तक ज़्यादा पहुँच देने तथा उसकी क्षेत्रीय महत्वाकांक्षाएँ बढ़ाने का काम किया था। मोदी निश्चित रूप से नहीं चाहेंगे कि उनका डोकलाम व लद्दाख में गतिरोध के लिए याद किया जाए। दोनों प्रकरणों से साफ है कि पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए तनाव घटाने के नाम पर कुछ कदम पीछे हटती है, पर वह वहाँ अपनी स्थिति मजबूत करती है।
लद्दाख में मोदी ने अपने भाषण से स्पष्ट कर दिया है कि पीएलए द्वारा उकसाए जाने पर हमारे सैनिक पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने बड़ा संकेत दिया है कि टकराव बनाम लेन देन का फॉर्मूला अब नहीं चलेगा और शांति के लिए कोई क्षेत्र नहीं खोया जाएगा। अक्साई चीन व पाक अधिकृत कश्मीर पर भारत का दावा वैध है तथा भारत सीमा पर ढांचागत संरचना मजबूत करने के दृष्टिकोण से पीछे नहीं हटेगा। स्थानीय सैनिक कमांडर जोर दे रहे थे और मोदी ने मान लिया है कि चीन के खिलाफ डटकर खड़े होने का समय आ गया है। चीन को शायद प्रधानमंत्री मोदी से इस आक्रामक व्यवहार की उम्मीद नहीं थी और उसने विस्तारवाद की टिप्पणी पर भारत को चेतावनी दी है। सरकार निश्चित रूप से चीनी वस्तुओं के बहिष्कार की दिशा में पूरी दृढ़ता से काम कर रही है। चीन को भारत की ढांचागत परियोजनाओं व उपभोक्ता बाजार में प्रवेश बंद होने से नुकसान होगा। सीमा पर मोदी के दृढ़ दृष्टिकोण से स्पष्ट है कि उनको अंतर्राष्ट्रीय समर्थन प्राप्त है और वे निश्चित रूप से पश्चिम की ओर झुक रहे हैं। वायरस का तगड़ा झटका झेल चुका अमेरिका चुनाव वर्ष में चीन को आसानी से नहीं छोड़ेगा <clears throat> और वह वह उसे नीचा दिखाने के लिए दक्षिण चीन सागर में अपनी शक्ति बढ़ा रहा है। आधिकारिक रूप से उसने कहा है कि इस निर्णय से एलएसी पर भारत-चीन तनाव प्रभावित होगा। चीन वर्तमान समय में दबाव में है। फ्रांस ने भारत की सहायता करने को कहा है। ब्रिटेन और अमेरिका हांगकांग के लोगों को नागरिकता का प्रस्ताव दे रहे हैं, जबकि चीनी कानून उनके अधिकार कुचल रहा है। म्यांमार ने भी अपने क्षेत्र में विद्रोहियों को बढ़ावा देने का आरोप चीन पर लगाया है और अंतर्राष्ट्रीय सहायता मांगी है। स्पष्ट रूप से चीन को घेरने के लिए एक प्रकार की सहमति बन रही है। संभवतः मोदी ने महामारी के बाद विभिन्न देशों में बन रही इस सहमति के आधार पर अपनी रणनीति बनाई है। लेकिन यह सवाल भी उठता है कि क्या वे साहस, क्या वे और साहस दिखाते हुए तिब्बत और जिनजियांग के बारे में बात करेंगी। भारत इन मुद्दों पर प्रस्ताव पास कर एक शुरुआत कर सकता है। हमें अपने संकुचित दृष्टिकोण से बाहर निकलकर चीन के मर्म स्थलों पर प्रहार तेज करना होगा। स्टॉप। धन्यवाद।